नियोजित शिक्षक भी अब राज्यकर्मी का उनको भी दर्जा मिलेगा, अब वो भी राज्यकर्मी कहलाएंगे। लेकिन उस पर भी रिएक्शन सामने आए, पहले रिएक्शन सुन लेते हैं, उसके बाद बातचीत करते हैं।
अभी ये व्यवस्था ये की गई है कि जितने भी निकाय के शिक्षक हैं, इन सभी टीचर्स को पहले सरकारी शिक्षक के रूप में अपने ही वेतनमान, जो आज के दिन में उनका वेतनमान है, उसमें लिया जाएगा। उसके पश्चात उनको परीक्षाएं लिखनी पड़ेगी, एक परीक्षा लिखनी पड़ेगी जो विभाग तय करेगी कि कौन, कहाँ, कौन कंडक्ट करेगा, कोई सरकारी संस्था ही उसकी परीक्षा लेगी। परीक्षा लेने के बाद उन सभी शिक्षक जो है वह जो वेतनमान है, जो सरकार द्वारा जो अन्य वेतनमान जो अभी बीपीएससी वाले जो वेतनमान है वो दिया जाएगा। उनको तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे, तीन बार ये परीक्षा होगी और अगर तीन बार ये परीक्षा नहीं होगी तो जो बच जाएंगे, जो फेल हो जाएंगे या जिन्होंने परीक्षा जानबूझ के नहीं दिया है।
यही कहना है, बराबर कहते रहे हैं, दिया है इसके लिए हम सरकार को धन्यवाद देते हैं। लेकिन एक बात इसमें कि परीक्षा लेने की क्या ज़रूरत है भाई, कितने दिन से काम कर रहा है उसको परीक्षा लीजिए। हमारा यही यह है, आपत्ति है। जो सरकार ने निर्णय दिया उस पर हम तुरंत कोई करने नहीं जा रहे हैं, बा, बात विचार आपस में भी हम करेंगे, लेकिन ये नहीं चाहिए था कि लड़कों के तरफ पर उनसे फिर परीक्षा ली जाए, यही मेरा ये है।
तो इस पर तमाम जानकारी के लिए बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के कार्यकारी अध्यक्ष मनोज जी इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। मनोज जी, काफी दिन से इस बात को लेकर के कि नियोजित शिक्षक को राज्यकर्मी का दर्जा मिले, प्रयासरत थे शिक्षक लोग, सड़कों पर प्रदर्शन देखने को मिल रहा था, आखिरकार मंजूरी मिल ही गई है। कैसे देखते हैं आप इस फैसले को?
देखिए, इस फैसले को हम इस प्रकार देखते हैं कि ये जो नियमावली बनाई गई है, जानबूझकर जो हमारे स्थानीय निकाय द्वारा नियुक्त शिक्षक हैं उनको परेशान करने के लिए बनाई गई है।
जी। इसमें परेशानी क्यों? वो तो राज्यकर्मी का दर्जा उनको मिल जाएगा, लाभ मिलेगा उनको।
परेशानी इसलिए है कि राज्यकर्मी किसी को नहीं मिल रहा, राज्यकर्मी का दर्जा किसी को नहीं मिल रहा है। परीक्षा देनी है उनको, तीन बार चांस दिया जाएगा। बिहार सरकार ने इसका ड्राफ्ट जारी किया था और उस पर सभी लोगों से आपत्ति मांगी गई थी। राज्य के लाखों शिक्षकों ने और बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ ने भी यह आपत्ति किया था कि हमारे सभी शिक्षक जब दक्षता और पात्रता परीक्षा पास हैं, फिर आप परीक्षा क्यों लेना चाहते हो? अब बीपीएससी से जो परीक्षा हो रही है इसमें तो हमारे जो भी भरे नियोजित शिक्षक साथी अधिकांश लोग उत्तीर्ण हो रहे हैं।
तो और मुख्य इसका इनका जो मकसद है, इसमें देखिए परेशान करने वाली बात यह है कि आप परीक्षा दो, परीक्षा में पास भी करोगे तो नहीं मिलेगा आपको। तीन जिला आप विकल्प दो और विकल्प देने के बाद जब आपका पोस्टिंग होगा तो पोस्टिंग होगा और आप वहां ज्वाइन कर लेंगे, तब आपको राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा। तो ये परेशान करने वाली ही बात है ना। शिक्षक विद्यालय में हैं, वे पढ़ा रहे हैं, ठीक ढंग से पढ़ाई चल रही है, मिशन दक्ष पूरे राज्य में सही ढंग से इसका संचालन हो रहा है। फिर जानबूझकर जो शिक्षक हमारे काफी प्रयास के बाद वर्ष 2006 में उस समय तत्कालीन शिक्षा आयुक्त थे स्वर्गीय श्री मदन मोहन झा, जिन्होंने ये नियमावली लाई थी कि शिक्षक का पद अस्थानांतरणीय होगा और जो जहां चाहता है ऐच्छिक स्थानांतरण उन्होंने किया था, और उसको केवल ये बदलना चाहते हैं, है ना। पूर्व से जो स्थानीय निकाय द्वारा नियुक्त हमारे शिक्षक हैं उनका पद अस्थानांतरणीय है, स्थानांतरण बिना उनकी इच्छा का नहीं हो सकता। तो ये सब चीज को ये बदलकर शिक्षकों को परेशान करना चाहते हैं।
इसमें परेशानी किस बात की है?
बावजूद परेशानी इस बात की है,
आप एक बात बताइए, नहीं सुनिए, नियोजित शिक्षक हैं आप, आप एग्जाम देंगे तो आप राज्यकर्मी हो जाएंगे, आपको बेनिफिट्स मिलेगा उसको। क्या नियोजित शिक्षक जो इस वक्त हैं वो नहीं चाहते कि वो राज्यकर्मी का दर्जा पाए?
हाँ एकदम चाहते हैं।
तो फिर एग्जाम से क्यों भाग रहे हो? तो पढ़ा रहे हैं ना, सारे सिलेबस से तो अवगत है।
एग्जाम से भाग नहीं रहे, भाग नहीं रहे हैं। जो जिसका उम्र 50 साल, 55 साल, 56 साल हो गया, जो जहां वो सेटल है, आप परीक्षा देके अब राज्यकर्मी का दर्जा देना है तो जो नवादा की महिला है उसको आप भेज दीजिएगा मधेपुरा, जो मधेपुरा की है उसको भेज दीजिएगा आप भभुआ। इससे क्या आपका शिक्षा में गुणवत्ता आएगा? वो मधेपुरा में रहेगी तो नहीं पढ़ाएगी क्या? वो नवादा में रहेगा तो नहीं पढ़ाएगा क्या? ये जो सोच है ये ठीक नहीं है। इसको हम कह रहे हैं परेशान करने वाला कदम है सरकार का। बावजूद इसके
अच्छा देखिए, ट्रांसफर को लेकर के आप बातचीत कर रहे हैं मनोज जी, तो ट्रांसफर तो सरकारी जितनी भी नौकरी आज तक हुई है उनका तो ये प्रावधान ही है कि ट्रांसफर होता रहता है, और एक जगह पर अगर शिक्षक रहते हैं तो उनका वो गढ़ बन जाता है, उसके साइड इफेक्ट्स भी बहुत तरह की देखी जाती है। तो ये तो एक बेनिफिट है कि ठीक है आपको ट्रांसफर्स हो रहे हैं तो आप वहाँ पर नए सिरे से जाएंगे, फिर नए सिरे से सब चीज़ों को शुरू करते हैं, इसमें दिक्कत क्या है?
देखिए, दिक्कत की बात इसमें यह है कि हाँ आप करिए, साइड का भी प्रावधान है, जो स्थानांतरण नियमावली 2006 उसमें संशोधन हुआ 2009 में, फिर 2018 में, तो उसमें भी है कि जहां जिनके एक जगह रहने से यदि शैक्षणिक गतिविधि प्रभावित हो रहा है तो उनको आप उनका स्थानांतरण करने का प्रावधान ऑलरेडी है, लेकिन आप सभी का करना चाहते हैं। चलिए, इसके बावजूद सरकार ने जो ये लाई है और माननीय मुख्यमंत्री जो घोषणा किए थे 2 नवंबर को गांधी मैदान में कि मामूली परीक्षा लेंगे, हालांकि संगठन का डिमांड है कि पहले आप राज्यकर्मी का दर्जा दो, उसके बाद आपको जो परीक्षा लेना है, होता है ना वेतन वृद्धि रोको, परीक्षा लो।
है ना? तो जो हाँ तो नहीं नहीं, मैंने एक हम लोगों ने
उसमें भी तो दिक्कत होगा कि वेतन वृद्धि के लिए परीक्षा ली जा रही है, हमारी प्रमोशन नहीं हो रहा, हमारी सैलरी नहीं बढ़ रही है।
हम लोगों ने एक सुझाव दिया था, लेकिन खैर सरकार जो लाई है, जो लाई है मामूली परीक्षा, माननीय मुख्यमंत्री का कहना है कि मामूली परीक्षा लिया जाएगा, तो सरकार ले मामूली परीक्षा।
देश के भविष्य की बात है कि हम किसी बच्चे की भविष्य बनाने जा रहे हैं, हम देश के भविष्य बनाने जा रहे हैं और मामूली परीक्षा की बात करते हैं। हाँ,
तो माननीय मुख्यमंत्री ने कहा, और देश का भविष्य की यदि बात करते हैं तो आपके चैनल से मैं ये बता देना चाहता हूं कि वे चार लाख शिक्षक तो पढ़ा रहे हैं, इतना दिन से इनका कहाँ ये सोच गया था कि देश का भविष्य बर्बाद हो रहा है।
पीएससी वाला प्रावधान तो अभी निकला ना,
तो बिल्कुल गलत है ना, बीपीएससी का प्रावधान जो निकाले ठीक है नहीं, सरकार के फैसले से बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ जो है, ये जो परीक्षा का फैसला है और परीक्षा लेके बलात् जो है सो दूसरे जगह स्थानांतरण करने की बात है, उससे खुश नहीं है, बाकी हम इसका स्वागत करते हैं।
तो आप खुश नहीं सरकार के फैसले से?